हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का। इस वीडियो में हम NAUNI UNIVERSITY के JOA IT EXAM के इंग्लिश और हिंदी ग्रामर के सेक्शन को सॉल्व करेंगे। इससे पहले हम जनरल नॉलेज और कंप्यूटर सेक्शन को सॉल्व कर चुके हैं, आप उन वीडियोस को भी देख सकते हैं। इन केस आपको इस सेक्शन में या किसी भी सेक्शन में कुछ भी सॉल्यूशन के रिगार्डिंग प्रॉब्लम है, आप प्लीज़ कमेंट करें ताकि बाकी लोगों को भी पता चले। And special thanks to H P exams dot in जिन्होंने हमें ये पीडीएफ सेंड किया है। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। Like dislike is up to you. तो आइए स्टार्ट करते हैं। First question, the action of killing a king is. तो इसका जो हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, रेगिसाइड। बात करते हैं इसकी ऑप्शंस की। फ्रेट्रीसाइड होता है आपका किलिंग योर ओन फादर, और option B matricide, killing someone's mother और your own mother, and option D genocide. Genocide कई बार देखने को मिलता है न्यूज़ में भी। जीनोसाइड का मतलब होता है murder of all people of same religion और रेस, तो ये आप याद रख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, find out part of speech written in bold, sit besides me. तो यहाँ पे आपको बिसाइड्स बताना है कि ये आ, कौन सा पार्ट ऑफ स्पीच है। तो इसका जो हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, प्रेपोजिशन। देखिए पार्ट्स ऑफ स्पीच से काफ़ी क्वेश्चंस पूछे जाने लगे हैं, तो आपको पार्ट्स ऑफ स्पीच की अच्छी नॉलेज होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, select the pair which has the same relationship. तो आपको बताना है, आपके पास एक पेयर दिया गया है इंडिजेंट एंड वेल्थी। तो इंडिजेंट का मतलब होता है गरीब और वेल्थी का मतलब तो आपको पता ही है। तो ये हुए आपके एंटोनियम वर्ड्स। तो इसमें से आपको देखना है कि आपका ऐसा कौन सा रिलेशनशिप है जो एंटोनियम वर्ड्स का पेयर है। तो इसका जो राइट आंसर है option C, gawky and dignified. Option C is the right answer. बात करते हैं हम ऑप्शन बी की, तो यहाँ पे हम देखते हैं इरेट, इसका मतलब होता है गुस्सैल। और बात करते हैं अगर हम यहाँ पर वेक्स्ड की, तो इसका मतलब होता है डिबेट या विवाद, विवादास्पद। तो ये आपके सेम हुए। कल्चर एंड सिविलाइज आपको पता ही है। तो and indigenous and ab aboriginal. Indigenous मतलब जैसे इंडिया में जो चीज़ बनी है उसे इंडिजिनस कहते हैं, ठीक है। तो ये आपके सेम कंट्री से हैं, तो ये भी आपका ऑप्शन डी इसमें फिट नहीं बैठता। तो आपका जो ऑप्शन होगा option C, gawky and dignified is the right answer for this question. Next question है आपका बोल्ट फ्रॉम द ब्लू. आपको बताना है इस ईडियम का मीनिंग। तो इसका जो हमारा राइट आंसर होता है option B, a complete surprise. Option B is the right answer.
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, आपको रीअरेंज करना है इन सेंटेंसेस को। ऑल सच स्टूडेंट्स तो आपके पास दिए गए हैं, तो इसका जो हमारा मेरे हिसाब से जो बिल्कुल राइट आंसर होना चाहिए option A C D B A. तो देखिए कैसे बनेगा, all such students who are diligent and honest flourish in every walk of life and get recognition. तो ये आपका ऑप्शन ए राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, सिनोनिम ऑफ एम्बेजल इज, तो इसका जो हमारा राइट आंसर है option D misappropriate. Next question आपका, Kalam is known for his wisdom, wisdom is an, आपको बताना है इसमें से विजडम क्या है। तो इसका जो हमारा राइट आंसर है option B abstract noun. The study on economic evaluation is an eye-opener and attempts to acquaint everyone with the problems of poor nation. You have to correct this sentence. तो अकॉर्डिंग टू मी जो इसका राइट आंसर होगा option C attempts at acquainting. Next है आपका, choose the correct meaning of the idiom given in the bold. He just paid him a left handed compliment. तो लेफ्ट हैंडेड कॉम्प्लीमेंट का मीनिंग होता है an insincere. Option C is the right answer for this question. Next question आपका, Sheena was dash by her, by her employees as she often does them for not working sincerely. तो इसका जो हमारा, uh, राइट आंसर है option D despised and reprimanded. तो देखिए अगर आप बात करते हैं, अ, अगर आप थोड़ा सा हिंट लगाते हैं, अपलॉड का मतलब कोई आपको अपलॉड थोड़ी करे अगर आप उसका क्रिटिसिज्म कर रहे हैं, तो ये आपका ये गलत। एडोर का मतलब इसी तरीके का होता है पसंद करना ही, तो ये आपके दो ऑप्शन तो बिल्कुल ही गलत बैठते थे। बात करते हैं आपकी हिंदी GRAMMAR सेक्शन की। भाषा की सबसे छोटी सार्थक इकाई क्या है? तो इसका जो हमारा राइट आंसर है ऑप्शन बी वर्ण। बात करते हैं आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की, निष्कपट का संधि विच्छेद क्या है? तो निष्कपट का संधि विच्छेद होगा ऑप्शन बी निह जमा कपट। मेहनत करो ताकि सफलता आपके कदम चूमे, वाक्य में ताकि शब्द अव्यय है। तो इसका जो हमारे अकॉर्डिंग राइट आंसर होगा ऑप्शन सी व्याधिकरण समुच समुच्चय बोधक। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, पुत्र को देख माता का चेहरा खिल गया, वाक्य में विधेय है। तो इसका जो राइट आंसर है माता का चेहरा खिल उठा, option B is the right answer.
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, वक्ता को तत्काल विषय देकर विचारों को क्रम क्रमबद्ध रूप से आयोजित कर प्रभावी रीति से प्रस्तुत करना क्या कहलाता है? तो I am not sure कि इसका आंसर क्या होगा। तो इसका जो हमारा राइट आंसर होना चाहिए ऑप्शन ए और ऑप्शन डी में से ही। तो इसे हम ऑफिशियल आंसर की के बाद ही देख पाएंगे कि कौन सा इसका जो हमारा राइट आंसर होगा। इन केस आपको कोई प्रॉब्लम है, आप सॉल्यूशन में अगर कोई प्रॉब्लम फाइंड आउट करते हैं प्लीज़ कमेंट करें। वीडियो को लास्ट तक देखा है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। Thank you so much, have a good time.